हेलो माइ बीटिफुल सोल फैमिली होप यौल आ वेरी फाइन एंजॉएंग यूर लाइफ वेलकम तु दिस चानल देसंट आरो 7777 सो आज का जो हमारा टॉपिक है वह यह है कि कौन से गुड निव्स कौन से ब्लेसिंग्स अन कौन से सर्प्राइज आपके पर्सनल और प्रो टाइम में देना चाहते हैं ठीक हो सकता है कि कोई बहुत बड़ा चेंजर हो जाए आपके कोई चोटे मोटे स्टेप लेने के वज़े से यह गाइडेंस आपको चानना बहुत जादा जरूरी है इसलिए रिडिंग आपके सामने आया है ठीक है तो मैं आपको सब कुछ बता सब्सक्राइब कर सकते हो मेरे जीमेल और इस्टाइडी के तुरू जो कि मैं आपको स्कुर्ण पर शो कर दिया है आपके परसे रिडिंग पेड होती है ठीक है और अगर आप लोग चानल पर नहीं है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए आप सभी फैमिली मेंबर बन सब्सक्राइब कर देख सकते हैं क्योंकि दोनों ही मेसेज़ेस है परसनल और प्रोफेशनल सभी के बारे में डिसक्स करूंगी ठीक है आपको बताऊंगे इंफॉर्मेशन और राइट उपेंड होकर देखना है क्योंकि बहुत सारी चीजें कर सकती है कुछ चीजें नहीं सब्सक्राइब कर सकती है तो अब मैं आपको बताने वाली हो कि आप सभी को पायल सेलेक्शन कैसे करना है तो यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ के एकॉर्डिंग है और कार्ड भी है ठीक है मैं आपको पॉस्ट करके दिखाऊंगे आगे पहले मैं एक्स्प्लेइन कर दी कुछ लोग चाते हैं डेट ऑफ बर्थ के एकॉर्डिंग कुछ लोग कार्ड के एकॉर्डिंग तो मैं दोनों ही रखती हूं ठीक है और राइट सो मैं आपको बताना चाहूंगे अगर आपका बर्थरे वन से 16 के बीश में आता है तो पाइल वन आपकी रिडिंग होगी ठ पाइल टू में है 17 से 31 के बीश में अगर आपका बर्थरे आता है तो पाइल टू आपकी रिडिंग होने वाली है और काड है आपके लिए तोनों ही बहुत अच्छा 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 अट्रेक्टिव काड है सो सबसे पहला काड है आपके लिए मैनिफेस्ट ओके दिस इ ठीक है पॉस्ट करके दिखाऊंगे और आपको इंट्यूटिवली सेलेक्ट करना है मतलब कि अपने भगवान ईश्वर जीजस अल्ला वाहिगरू जिसे भी आप मानते हों उनका नाम लेकर अपने काड को या अपने पाइल को सेलेक्ट करना है ठीक है अब मैं मिलूंगी आ अपने इस प्यूटिफुल काड को सेलेक्ट किया होगा या फिर आप अपने इस डेट अफ बर्थ को सेलेक्ट करके आए होंगे चानल पर नहीं है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए परसर रिडिंग लिए कॉन्टाक कर सकते हो मेरे जीमेल और इस डाइडी के थरू सो म पर बताया जा रहा है कि मैनिफेस्टेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम करने वाला है इस वन वीक में या हो सकता है यह आज का दिन जिस दिन आप वीडियो देख रहे हो हो सकता है कि अभी से लेके एक लंबा दिन जो चलेगा 24 आवर वो टाइम ज हो सकता है कि मन मनद के अंदर आपका जो किया हुआ मैनिफेस्टेशन है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोंग ऐसी एनरजी मुझे आप दिखाई पड़ रही है तो यह चीज है कि आपको कोई जादा जोडो सोडो से मैनिफेस्ट कर रहा है आपको मिस्स कर रहा है वेभी आपके लाइफ में कोई परसन इंटर करने वाला है तो या फिर आप किसी को मैनिफेस्ट कर रहे हो किसी को बहुत बड़ा असर दिखाने वाला है बहुत बड़ा इंपक्ट डाल सकता है और काफी अच्छा इंपक्ट होगा ठीक है कावी पावर्फुल एनरजी आपके अंदर आते हुए दिखाई देरी है आपके लाइफ को क्या कर रही है काफी चेंज कर रही है ठीक है सो मैं आपको और इंफॉर्मेशन दोंगी कि क्या है आपका करेंट सिच्वेशन और क्या चेंज़ेस होंगे आपके लाइफ में ठीक है सबसे पहले प्लीज को गिम्या क्यूरिट मैसेज गलाउटो के उनिवर्स खुद ऐसं कहान चाना चाहते हैं कि आप प्राब्लम में चल रही हो लेकिन यह प्रॉब्लम हमेशा के लिए नहीं है इस टेंपररी ये टेंपररी है और काफी जल्दी ये खतम होगा मुझे तो ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी लोग इस प्रॉब्लम से निकल भी रहे हो मतलब निकल चुके हो कुछ लोग ऑल्मुस्ट बहुत चुके हो अपने रहा पे ठी लियारिटी बहुत सारी लोगों के लाइफ में आते हुए दिखाय दे रही है यह चीज दिखाय दे रहा है अगर आप अपने लाइफ को पूरी तरह जी रहे हो ठीक है अच्छे से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो थोड़ा सा आगे आने वाले टाइम के लिए और रही है क्य दे चले जाएए ठीक है और क्या इंफॉर्मेशन है आपके लिए प्लीज गूर्ट गी अक्यूरेट मैसेज बताइए इनके रीकरेंट सिच्वेशन होके और क्या है इनके लिए गाइदेंस वो भी बताइए ओके और राइट सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगी वाओ निवस ऑफ बर्थ और न्यू बिजनेस ऑपर्चुनिटी और यहां पे है डार्क मैन का काड है दिलिंग और रिलेशनसिफ बिद अ मैन विद डार्क कॉंपलेक्शन और डार्क हैर दिखे यहां पे यह चीज कहा जा रहा है कि शायद आप पहले तो निवस अफ अनौश्मेंट किसी को मिले किसी के घर में ऐसा हो सकता है यह बच्चों को सुनने को मिल सकती है और जो भी लेडीज हैं यहां पे बहुत ज़ादा परिशान है अपने करेंट सिचूएशन में जिसे की वह चाहती है कि उनके घर में भी बेबीज आयो ठीक है एक और information है, वो है business वालों के लिए, यहाँ पर हो सकता है कि आपके लिए कोई new business opportunity आ रही है, जैसे कि आप अपने life में frustrated हो, मतलब आपको समझी में नहीं आ रहा है कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे कौन से step लेना चाहिए, तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि आपके लिए business एक बहुत अच्छा opportunity दिखाए दे रहा है, आप business कर सकते हो, बेभी आपके किसी close friends से, तिके आपको यह business opportunity मिल सकता है, तिके यह भी energy है, तो क्या guidance है, क्या opportunity आ रहे है, मैं बता रही हूँ, तिके उसके बाद है dark man, यहाँ पे हो सकता है, कि आप जिसके साथ relationship में आओगे, यह किसी के साथ partnership कर रहे हो, यह business वगेरा कर रहे हो, या फिर कोई business का opportunity आपके सामने लेकर आ रहा है, वो person का hair काफी ज़या dark हो सकता है, या फिर वो सावले हो सकते है, ऐसी energy है, ठीके या फिर हो सकता है कि किसी के साथ आप relationship में आने वाले हो, या already हो, तो वो में भी suppression चल रहा है, तो वो फिर से न, उनके साथ आपका reunion होगा, ऐसी energy दिखाई बढ़ रही है, और information में आपके लिए निकालते हो, please God give me accurate message, क्या है इनके लिए information, okay, so यहाँ पे 3 cards है आपके लिए 4 cards है, that's great, यहाँ पे है stubborn, aggressive person, देखिए आपका जो current situation है, यह card बता रहा है clearly, जै हो परिशान हो गए हो, ठीक है आप जैसे कि आप एक जगह खड़े हो, ना इधर जाना चाते हो, ना उधर जाना चाते हो, बहुत ज़्यादा indecision आपके अंदर दिखाई दे रहा है, बेभी आपके सामने दो बात है, और आपको समझ में नहीं आ रहा है, कि कहां चलना चाह करना चाहिए, जैसे कि आपके लाइफ में दो परसन आ गए, दोनों ही बहुत अच्छे है, अब आपको समझ में नहीं आ रहा है, कि किसके साथ रिलेशनशिप में आओ, तो उस समय अपने इंट्यूशन का यूज करना चाहिए, यह चीज है, तो यहां पर यह चीज दिखा है, वह हो कि मुझे अप कुछ नहीं करना है, मुझे बैठे रहना है, तो ऐसे जो है, सिर्फ आपका खुद का लॉस होगा, यहाँ पर ऐसा हो सकता है, कि आपकी बात नहीं मानी चारी है, आपकी फैमली आपकी बात नहीं मान रही है, ठीके, यह फिर यह हो सकता है, कि आपक जो family member है आपके partner को पसंद नहीं करते है इस वज़े से उनसे आपनी शादी नहीं करवा रहे हो सकता है कि वो कुछ कमीद देखे होंगे तो कभी-कभी जो है family भी सही होती है मुझे तो ऐसा लगता है कि almost हमेसा time पर family सही होती है वो आपके लिए अच्छा ही सोचती है तो अगर आप जिद पे हो तो थोड़ा सा आपको अपने family के जगा पर जाके सोचनी चाहिए अपने लिए कि वो क्या सोच रहे है आपके लिए यह चीज़ सोचना चाहिए तो यहाँ पे आपके अंदर aggression है, aggressive person बने हो, बने हुए हो ऐसा नहीं कि आपके ऐसे personality है आप अच्छे person हो, आप sweet हो आप cute हो, लेकिन तेकि ऐसा होता है कभी-कभी situation change होता है, इंसान भी change हो जाता है कुछ दिनों के लिए काड़ी सुरू हुआ है टेंपररी से तो यहाँ पे हो सकता है कुछ ही दिनों के लिए आप aggression में रहो, परिशान रहो लेकिन हाँ, aggression है अभी आपके अंदर जिसको ना control में लाने की बहुत जादा जरुवत है तो अगर आपके अंदर किसी बात को लेकर जिद है, तो उसको खतम कर दीजे ठीके, frying pan का card है यहाँ पे trouble है यहाँ पे आपके अंदर exhaustion, परिशानिया दिखाई पर frustration दिखाई दे रहा है यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि यह जल्दी खतम भी होगा, क्योंकि यह card आपके लिए आया है, problem to be resolved, मतलब काफी जल्दी यह problem solve होने वाला है और उसके बाद angel का card है यह angel card आपको यह बताता है कि spiritual guidance तो यह जो भी हो रहा है आपके life में यहाँ पे उसका एक अच्छा result आपको मिलेगा जैसे कि आप जो है पूरी तरह protected हो चाहे आपके life में कोई भी प्रॉब्लम कितना भी प्रॉब्लम क्यों ना चल रहा हो आप protected हो protection from harm जो भी harm होगा वो शायद आपके अच्छे कर्म के वज़े से इना आपके उपर जरा सा भी आच नहीं आएगा यह चीज दिखाई देरा है और जो भी आपके life में हो रहा है उससे आपका spiritual development हो रहा है अच्छी चीज़े सीख रहे हो ठीक है यह चीज़ कहा जा रहा है देखिए एक रिमीडी आ रही है आपके लिए वह यह है कि अगर आप चाहते हो कि जल्दी से जल्दी आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए ठीक है तो यहां पर manifestation करना है उसके साथ साथ यह कहा जा रहा है कि आप साम के टाइम में दिया वगेरा भी निकाल सकते हो चला सकते हो वगवान के सामने यह चीज़ कहा जा रही है एक बहुत अच्छा और बहुत प्यारा remedy है यहां पर इससे क्या होगा ना कि आप थोड़ी देर के लिए यूनिवर्स के साथ पूरी तरह अलाइन हो जाओगे ठीक है यह इसलिए आपके लिए गाइदेंस आया है और क्या इनकी लिए इनके लिए इंफयर मेर्स के लिए इस्वन के लिए इस रिक लिए शॉर्क्याया यहां पर शार्क काकड़ाया है अन्या पर है ग्रेट अबरी ऑल्राइट सो शबसे पहले मैं आपको यह समझाना चाहती हूं कि प्लीज आप लोग जो है ना अपने हेल्थ पर थ्यान दीजे यहांपी यह चीज कहा जा रहा है कि शबसे पहले आपको अपने हेल्फ पे ध्यान देना है उसके σाथ सा थोड़ा सा मेडरिलिस्तिक टिंग्स जो आपकी है जैसे वेल्थ्ट वगेरा है तो उसके भी ध्यान देने की कोई exploit करे कोई परिशान करे यह energy दिखाई दे रही है वो सकता है जूट बोलकर आपसे पैसा निकाल ले तो यह चीज यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो कहा जा रहा है ना कि ऐसा loss होने से बहतर है कि आप जो है बिल्कुल aware हो जाईए तो यहाँ पर देख पारे हो ना reading में आ आपको अच्छे से चलना है safe रहना है और अपने बैक वेर को अच्छे से रखना है ठीक है उसके साथ सथ यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि आपके सामने को डारेक्ली आकर परसन जो आपको क्लोश है अप्लोश परसन को यह सामने आ जाए ग़र आपसे पैसे वंगेर करना यहां पर यह चीज कहा जा रहा है और राइट क्योंकि कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो कि पैसे वैसे की मदद तो आप से ले लेंगे लेकिन वह रिटन वगेरा ना करें ऐसी एनर्जी है और आपको बार बार उस परसन से अपने पैसे वगेरा मागने में अच्छा भी न नहीं कहा जा रहा ठेकिए उसके बाद है यहां पे और ग्रेट वरी ओवर नथिंग भाबरी इतना चादा टेंशन आपके अंदर दिखाई दे रहा है किस बात का यहां पे खुद कहा जा रहा है वेल काटके थ्रू कि आप जो है इतना ज़यादा सोच रहे हो वो भी उसके बारहे में जुकि कुछ नहीं है तो यहां पर यहां पर और खुत्म के तो यहां पर आप्सक्म के साथ ताइम करें धर्यडायरा को पुरा है। झाए अगर किसी फाम प चाह रहा है तो यहां जाएगा तो कि यहां पर ऐसा दिखाई दे रहा है किससे क्या होगा जगडा से कोई फायदा नहीं बाद में आपकी बात तो होगी लेकिन थोड़ा सा उनके नजर में गिर सकते हो ठीक है वो लोग आपके नजर में गिर सकते हैं तो बाउंटिंग अच्छा नहीं रहेगा खराब हो जा दिखाई दे रहा है तो यह वनमंथ आपके लिए बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है वनमंथ या टू मंथ त्री मन्स बहुत टाइम के लिए मैंने इस डीग को नहीं रखा है यह दो-तीन मंथ के अंदर ही यह सारी चीजे होगी ठीक है और तीन मंथ कि अंदर यहाँ पर हो सकता है कि आपको एक अच्छा जॉब मिल जाए और यहाँ पर काड़ है सन का happiness and well-being ठीक है तो आप एक अच्छे person बन रहे हो तो देखिए जब अच्छा जॉब होता है अच्छा काम मिलता है तो फिर खुशियां देरे-देरे खुदी आने लगती है तो वही है आप एसी एनरजी दिखाई देरी है happiness आ रही है आपके तरफ एन काफी अच्छी खुशियां आ रहे हैं आप अपने आपको मेंटेन कर रहे हो फैंली के साथ अगर कोई झगड़ा है तो वह भी अच्छा हो रहा है और बहुत अच्छा होगा कि इग्णोर कीजे लडाई झगड़े को उसके बाद है यहाँ पे आपके लिए काड़ा है है सक्सिस का स्टार का so maybe आपके हो सकता है बहुत सारे लोग सक्सिस्फुल होने व शोट जर्णी हो सकता है कि आपको कुछ ही दिनों के अंदर कहीं जाना पढ़ सकता है छोटी सी जर्णी हो सकती है यह चीजह यहांपे दिखाई दे रहा है ठीकेफ क्लियर है और यहांपे कोई अगर जा रहे हैं घुमने सोल्ड़ने के लिए या nuovo कोई कोई काम के सिलसले मे कुछ opportunity आपको मिले interview वगेरा हो सकता है या फिर आपको पोस्टिंग हो सकता है यह चीज यहाँ पर दिखाई दे रहा है और क्या information है आपके लिए दो खाड़ है यहाँ पर सबसे पहले opportunities are waiting for you reconciliation सबसे पहले तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जिसके जिसके साथ आपका जगड़ा हो रखा है जिसको आप हमेशा दिन रात मिस करते रहते हो ठीके तकलीफ आपको भी होती है तकलीफ उसको भी हुई है लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि अब finally उससे बात होनी वाली है आपका reconciliation उस person से होते हुए दिखाई पड़ रहा है pineapple का card है and reconciliation का card यहाँ पर है ठीके तो अच्छी बात है अगर आपका family से भी जगड़ा चला है तो SNE किसे partner के लिए है आपका friend भी हो सकता है आपके family भी हो सकती है उनसे भी आपकी अच्छी खासी बात होने वाली है जो भी गिले सिख वे थे वो खतम होते वे दिखाई पड़ रहे है and door card यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि आपके लिए बहुत सारे door भी open हो रहे है ठीके? opportunities are waiting for you मुझे तो ऐसा लग रहा है कि आपके अगल बगल बहुत सारे opportunities है लेकिन आप जिद्धी हो और आप अपने ही में हो शायद इस वज़े से वो सारे opportunities इग्नोर कर रहे हो अपने anger के वज़े से अपने arrogance के वज़े से और काफी जल्दी जब आपका arrogance खतम होगा मन में शान्ती आईगी तो फिर वो opportunities वगेरा को आप देख पाओगे ठीके तो अपने आपको इतना हमेसा strong बना के रखिए उतना able बना के रखिए कि अगर आपके सामने कोई opportunity आ रहा है जो भी यहाँ पर reading देख रहे हो ठीके मुझे पता है तो अगर आप mature हो तो फिर चीजों को अच्छे तरीके से देखने की जरुवत है यह कहा जा रहा है चीजों को positive तरीके से देखने की जरुवत है ठीके यह होता है बहुत साई लोगों का strong emotion किसी के लिए create होते वे दिखाई दे रहा है या फिर हो सकता है कि आप किसी से बहुत ज़्यादा hate करने वाले हो ठीके अगर आप अभी के time में किसी से बहुत ज़्यादा hate कर रहे हो तो maybe आगे आने वाले time में neutral होगे यह चिछ clear है बहुत साई लोगों के लिए कि आपके life में कोई new person इंटर कर सकते है या फिर ज़्यादा तर तो reconciliation ही हो रहा है और उनके साथ आपका bounding अच्छा हो रहा है और वो जो person है जो आपको value नहीं कर देते अब वो आपके लिए passionate feel कर रहे है passionate जो love है वो आपके तरफ दे रहे है बहुत जादा बेशुमार प्यार कर रहे है and strong emotion feel कर रहे है emotional हो गए है वो person आपके लिए ठीक है ऐसी energy यहाँ पर दिखाई पड़ रही है जो भी separate हो या फिर दूर हो अपने person से आपके person on off कर रहे है तो ठीक है तो यहाँ पर हो सकता है कि उसको ठोकर लगेगा या फिर वो जो person है उसके साथ कुछ हो सकता है कि third party वगेरा जो है इसको धोका दे के चला गया हो तो इस वज़े से वो आपके तरफ आते हुए दिखाई दे रहे है उसको अफ्सोर हो रहा है ऐसी एनर्जी आप पर दिखाई पड़ रही है यहाँ पर energy आपके लिए time to go out and have fun ठीक है यह जो समय है आपका हर एक समय जो है मुझे तासर रखता है कि हर एक समय में आपको ना अच्छे से life को बिताना चाहिए आप serious रही है ऐसा नहीं है कि serious नहीं रहना है आपको serious नहीं है अपने काम के बारे में सोचना है लेकिन एक time कम से कम अपने दिन का रात का एक time ऐसा निकालिए जहां आप थोड़ा मस्ती करो अपने family के साथ या फिर आपकी शादी हो चुकी है तो अपने husband के साथ wife के साथ babies के साथ ऐसा यहां पर कहा जा रहा है तो यह समय stress देने का नहीं है अब जितना stress लोगे उतना जादा अपने dreams से देना दूर होते चले चाओगे तो time to go out आपको जो है बाहर जाने की जरुवत है और आप जो है घूमने फिरने को जा सकते हो and have fun अब कुछ जिस तरह से fun करना पसंद है उस तरीके से fun कीजिए for example आपको अच्छा खाना पसंद है तो आप बाहर जा की खा सकते हो ठीक्टे e आपको जो है पार्क जाना पसंद है पार्क जा सकते हो movies देख सकते हो तो इस तरह की energy हां प्यारी है तो सबी का अपना तरीका होता है लेकिन करना तो है फन तो करना है ठीक है देन यहां पर information है fair woman and you need to defend yourself मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद आपके उपर कुछ आगे आने वाले time में या अभी के time में ऐसा हो सकता है कि आपके उपर कुछ उल्टा सिधा blame लगा है ठीक है या फिर हो सकता है अगल बगल के neighbor लोग जो है आपके उपर उल्टा सिधा इंजाम लगाते हैं आपके उपर टाउंट करते हैं या फिर हो सकता है ऐसा workplace पे हुआ है तो you need to defend yourself ठीक है किसी भी case में आपको hard नहीं मानना है ठीक है आपको यह नहीं कहना कि हा मैं नहीं यह सारी चीज़े की है जबकि आपने किया नहीं है तो यह चीज है और या फिर आपने अपने को different कीजे ऐसी energy है fair woman का card है मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके लाइफ में कोई foreigner person इंटर कर सकते हैं कर सकती है ठीक है उसके साथ आप relationship में आ सकते हो वो जो है काफी beautiful होंगी काफी attractive होंगी काफी handsome होंगे अच्छे होंगे दिखने में और उनका hair color जो है blonde हो सकता है ठीक है यह energy यहां पर दिखाई पड़ रही है और और क्या information है मैं आपको बताना चाहूंगी please God give me accurate message this one so यहां पर scale का card है keep your life in balance आपका life बिल्कुल भी balanced है नहीं ठीक है यहां पर कहा जा रहा है कि आपको अपने life को balance रखने की जरुवत है यहां पर बहुत अच्छा information है यह balance दिखाया जा जाने का time नहीं मिलता busy person हो आपका hectic life है schedule तो यहां पर यह कहा जा रहा है कि आपको जो है कम से कम थोड़ा तो कम से कम 10 minutes से भी आप स्टार्ट कर सकते हो आपको yoga करना है यहां पर चीज़े कहीं जारी की जो भी herbal चीज़े होती है ठीक है वो चीज़े खाने की जरुवत है और हो सके तो कॉफी और चाय वगीरा हो सके तो कम ही लीचे आप green tea ले सकते हो यहां पर यह चीज़ कहा जा रहा है तो आ थोड़ा सा थ्याग कर दो तो अच्छा होगा यह चीज़ है आपके लिए यह कहा जा रहा है जो information है exactly मैं आपको वह सारी चीज़े बता रहे हूं then information आपके लिए this one wow that's great यहां पर बहुत अच्छा काड आया है आपके लिए great and good fortune का काड आया है तो यह जो समय है आपके और आप जो है काफी अच्छा अपना काम करके दिखाऊगे for example आपको प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हो और हो सकता है सबसे best आप करो college में top आप करो result जो है आपके favor में आए ठीक है इस तरह की energy दिखाए दिरी है अगर आप scholarship चाते हो scholarship वगेरा मिल सकता है तो यहां पर ऐसा द दिखाए दे रहा है ठीक है यह four leaf flower आपको यहीं बताता है कि आप का जो यह लख है वह आपकी साथ होने वाला है और क्या information है मैं आपको बताना चाहूंगे प्लीज कॉट कि में accurate message यहाँ पर information है वाओ my god that's great up cards और भी beautiful आने लगे सो यहाँ पर love deep affection and caring connection सो यहाँ पर कोई ना कोई आपके life में इंटर करते हुए दिखाए दे रहा है आपके love life में जो कि आपके साथ बहुत deeply connected होगा प्यार होगा उसका ठीक है उसका जो प्यार होगा ना वो काफी जदा deep and true दिखाए दे रहा है और क्या है information आपके लिए carrier सो केरियर में आगे थोड़ा सा hard work हो सकता है आप hard work खुदी करोगे चूस करोगे आप खुदी ऐसा थोड़ी की भगवान दे रहे आप खुद चूस करोगे हां मुझे hard work करना है और बहुत ज्यादा excitement भरे time आ रहे हैं आपके life में सो यह सारे beautiful information है मैं आपको कुछ और भी cards ले यहां पर सारे बताए हैं ठीक है सो प्लीज कोट कि में एक्यूरेट मैसेज यहां पर एंजल फोकस मुझे ऐसा लग रहा है कि जो इंसान आपके उपर ध्यान तक नहीं देता था वह इंसान आपके उपर पूर्य को पूरा focus बना रहा है आप अपना focus जो है अब अपने खाम करते हो तो काफी अच्छे से attention देते हो काफी अच्छे से सुनते हो ठीक है यह भी energy है focus होने वाले हो अपने लिए अपने केरियर के लिए अपने family के लिए यहां पर आपकी wisdom में भी काफी ज्यादा growth हो रही है ओके आप यहां पर लिख सकते हो I am intelligent ओके और यहां पर साथ-सा यहां पर दिखाई दे रही है आप किसी चीज पर रिसर्च करते हुए दिखाई दे रहे हो और यह information आ रहा है और यहां पर जो भी टास्क आपको दिये जाएंगे family के द्वारा जो भी आपका काम रुका हुआ था वह complete हो रहा है okay figure out होते हुए दिखाई दे रहा है आप अले भी protection card आया और यहां पर भी protection card आया है तो बिल्कुल लिखिए comment में और claim कीजिए I am safe and sound ठीके I am blessed I am always divinely protected यह जरूर लिखिएगा आप लोग यह line बहुत important है I am always divinely protected ठीके क्योंकि यहां पैसा दिखाई दे रहा है कि Archangel Michael जो है वह आपको पूरी तरह प्रोटेक्ट कर र पीपल से ठीके I am out of harm's वे ठीके तो कोई भी अगर आपके रहा में हाम आएगा या कोई problems आएंगे तो इससे आप तुरंत निकल जाओगे बच जाओगे और राइट और क्या इंफॉर्मेशन है प्लीज कॉट गिव में एक्यूरेट मैसेज ओके boundaries यहाँ पैसा दिखाई दे रहा है कि आपके life में जो भी boundaries है जैसे कि आप आपको तरक्की करने में जो भी boundaries आ रहे थे उस सारे boundaries ना नीचे गिरते वे दिखाई दे रहे हैं और सब कुछ easy होते वे दिखाई दे रहा है I am protected from negative energy yes यह clear बता रहा है कि अभी बहुत सद रहा था वह आपके लिए right time नहीं था अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि right time आ रहा है आपके लिए divine time आ रहा है so automatically सारे boundaries खतम हो रहे है negative energy खतम हो रही है ओके यह बहुत अच्छा information है कि आप कहीं भी चले जाओ दुनिया में किसी भी कोने में चले जाओ या किसी भी time में रहो आप हमेशा protected रहोगे negative energy से ठीके अन्यासा भी दिखाई दे रहा है कि changes हो रहा है for example आप जो है negativity से positivity के तरफ आते हुए दिखाई पड़ रहे हो ठीके and क्या information है दो काड़ बैलेंस ठीके जो कि बहुत जादा जरूरत था आपके लिए तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि balanced हो और आप एक harmonious जिंदिगी को enjoy करते हुए दिखाई पड़ रहे हो and last आ चुका है कि yes definitely आपको एक loving relationship मिनने वाला है okay so आपका heart open है my heart is open I encourage romance in my life ऐसा भी आप लिक सकते हो comment में so यह चीज़ क्लियर है कि आप जिसके साथ आने वाले हो relationship में उसके लिए काफी ज़्यादा romantic होगा जितना इस new relationship में feel करने वाले हो okay यहाँ पर हो सकता है किस person से आपकी पहले दोस्ती हो शुरुआत हो online मिलो matrimonial site में मिलो या फिर अगर भी मिले हो हाल फिलाल में तो ऐसा दिखाई देरा है कि उस person के साथ आपका relation बहुत high level पे जाने वाला है यह सारे information है आपके सब्सक्राइब कर सकते हो मेरे जीमेल और इंस्ताइड के तुरू जो कि मैंने आपको स्किन पर शो कर दिया है ठीक है तो चलते हैं ददक लिए टेक क्या अपना ख्याल रखिए गा और अपने फैमिली का भी हलो पाई-टू होब कि आप अपने इस प्यूटिफुल कार्ट क मैं आपको बताने के वाली हूं आपके करें कि क्या होने वाले हैं आपके लाइफ में आपकर झाने लाइशन है ऐन क्या गाईड़ेंस की आपको बहुत जादा जरुवत है ठीके अभी के टाइम में ृ-क, सबसे पहला कार्ड जो आया है वह आपके लिए कर्ण साधर स्लिप करते हैं सो पहला इंफोर्मेशन है oh my god that's great सबसे पहला काड़ ही है रोस का कार्ड oh my god देखे यह मैं आपको बताना चाहूंगे जैसे कि आप रोस देखते हो ठीके रोस के नीचे काटे होते हैं तो ऐसा आपका लाइफ दिखाए दे रहा है और ऐसा यहां पर रिप्रे देखे रहा है न कि जब अपने लाइफ में और आगे बढ़ हो गे तो आपको पेटल्स मिलेंगे मतलब सौफट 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 बेटल सब देख रहे हो डेट कलर के मतलब कि उसी तरीके इसे आपका लाइफ भी होगा एंसा दिखाए देरा है कि आपने अपने लव लाइ दे रहा है कि यह जो आपके लिए मन्त चल रहा है या आगे आने वाले जो मन्त है तीन-चार मन्त वह काफी ज्यादा रुमैंटिक भरा होगा बहुत ब्यूटिक्फुल होगा पूरी तरह रुमैंस होगा आपके इस लव लाइफ में यहां पर ऐसा दिखाई दे रहा है मतलब सारे चार्मिंग आपके चहरे पर वापस से लौट रहे हैं आप बिल्कुल रोस की तरह खिलते वे दिखाई दे रहे हो आपका जो लाइफ है वह रोस की तरह खिल रहा है ठीक है यह चीज़ यहां पर बताया जा रहा है रोस का बहुत कुछ रिप्रेसेंट कर रहा है रोस क आप क्लियर्डी यह बता रहा है कि आपका लाइफ यह बिल्कुल एक रोज की तरह होगा आप खोदी एक रोज की तरह परसन बन्ते वे दिखाई पर रहे हो क्या है इनके लाइफ चे चल रहा है ओके आया है आपके लिए कार्ड इस वन बहुत अच्छा कार्ड है टॉर्च का कार्ड है स्प्रिच्वल डेवलप्मेंट इंलाइट्मेंट अवेर्नेस अड़ अदर्स्टैनिग सो आप ऐसे पर्सन हो जहां पर हमेशा ही आप जुख जाते हो ठीक है कोई आपके उपर ऊचा आवाज करता है आप हमेशा जूख जाते हो और सुन लेते हो अप सिर्फ देखते रह जा कहा जा रहा है कि अवेर रहने की जरुवत है कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं आपके लाइफ में जो कि मतलब सुरू में ही देखा होगा बहुत बार देखा होगा कि वह आपसे जैलिस फील करते हैं और हो सकता है कि वह अपने उपर परदा डाल कर आएंगे इंश्राउड़ेट कर कि आएंगे अपने आपको और ऐसा दिखाएंगे मैं बदल चुका हूँ मैं बदल चुकी हूँ मैं अच्छा हो चुका हूँ अब तुम मुझे एक चांस देतो सिर्फ रिलेशनशिप की बात नहीं है फ्रेंशिप में भी हो सकता है तो यह चीज कहा जा रहा है कि अपना ध से आपका काफी ज्यादा छगडा हो रखा होगा ठीक है लेकिन आपको इस बार भरोसा नहीं करना है मुझे तो ऐसा लगता है कि जिसने आपका भरोसा जो है तीन-चार बात तोड़ दिया है उसके साथ फ्रेंशिप रखने की जरुवत्ती क्या है ठीक है दुनिया में किसी इनिमीज नहीं होते हैं आप सभी जानते होगे इनिमी किस तरह के होते हैं जो आपके अगल बगल ही रहते हैं आपके इंवर्मेंट में होते हैं आपके हो सकते हैं ठीक है और उसके साथ साथ आपके वर्क प्लेस पे होते हैं आप कॉलेज जा रहे हो यूनिवर्सिटी जा वहां पे होते हैं कभी-कभी वाप टाउन करते हैं कभी-कभी बहुत अच्छे से बीएफ करते हैं और अच्छे तब हेफ करते होंगे जब उसको अपने ज़यर्त होगी आपसे तो एक चीज है कि आप में कुछ ना कुछ ऐसी बात है तरहिज कुछ ना कुछ आसे क्वालिटी है जिसके वज़से यह लोग जालस फील करते हैं आपसे ठीक है तो हो सकते तो अपने सिक्रेट्स ना बताएं किसी को बहर वाले को ना बताया तोने भाई-बहर को आरामसे बता सकते हो तो कि हर एक इंसान के लाइफ में कुछ अच्छे लोग होते हैं कुछ बुरे लोग भी होते हैं तो जो बुरे लोग है उससे आपको अवेर रहना है जून मंद आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जून मंद तक आपका स्पृच्वल डेवलप्मेंट होगा ते कि आप युनिवर्स से कनेक्ट हो रहे हो ति कि आपके साथ कुछ ऐसा होगा होने वाला है ति कै जिससे आपको पूरी तरह अपने भगवान पर इश्वर जीजत सल्लाव वाही गुरू जिससे भी आप मानते हो उन पर आप आप बंद करके ट्रस्ट करने लवोगे तो इस तरह का आपके साथ कुछ होगा कुछ अच्छी तरक्की होगी या फिर हो सकता है कि आपको भगवान प्रोटेक्ट करेंगे किसी ऐसी चीज से ऐसी आप एनर्जी दिखाए देरी है तो आपके अंदर जो जागरुकता नहीं है इनलाइट्मेंट नहीं है वह इनलाइट्मेंट आते हुए दिखाए दे आपके अंदर अवेर्नेस भी आ रहा है प्लीज आप लोग सब अवेर रहिए यह चीज कहा जा रहा है ठीक है थोड़े से आप हो सकता है सौफ्ट हटेट हो आप किसी के बातों में जल्दी से आ जाते हो ठीक है यह अगर आपको कोई रोकर कुछ थोड़ा सा बोल दे यह थ ठीक है यह चीज है सो काफी जल्दी आपके अंदर अंडरस्टानिंग आ रही है समझ आ रही है अवेर्नेस आ रहा है ठीक है स्प्रिच्वल डेवलप्मेंट हो रहा है यहां पर हो सकता है कि कुछ ऐसा एक्सपीरियंस करो आप अपने लाइफ में जिसके वज़स से हो सकता है कि कुछ अच्छा हो लेकिन ऐसा कुछ होगा जो कि आपके लाइफ को जरूर चेंज करेगा और आपका स्प्रिच्वल डेवलप्मेंट उसी वक्त होगा ठीक है यह चीज है जून के मन्त में ऐसा होगा आपके साथ और क्या है पहला ही काड़ा चुका है आप गिर के दिस वो भी एक टेंपररी है टेंपररी सिचुएशन है और यह खतम हो जाएगा ठीक है फेट रखिए फेट रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आप इस जिंदिगे को जी रहे हो तो आप सुरू से ही देखे होगे जब आपका जनम हुआ होगा तो फेट रखे होगे फ गुट लग दिखाई दे रहा है कि अगर आप किसी भी एक्जाम वगेरा को देने वाले हो अभी एक्जाम देने चाहरे हो या कोई रिजल्ट आने वाला है तो यूनिवर्स भगवान आपको जो है ना गुट लग कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि सब कुछ तुम्हारे फेवर म सब कुछ तुम्हें मिलेगा ठीक है सबसे अच्छा तो मुझे आपके केरियर के लिए दिखाई दे रहा है यह भगवान आपको डैरेक्ली आके गुट लग दे रहे है ठीक है और रिजल्ट आपकी फेवर में ही होगा ठीक है उसके बाद है यहां पर यहां पर बहुत अच से भी है जो कि आपके बारे में बहुत अच्छा सोच रहे है ठीक है वो चाहकर भी आपको भूलने पार है आपको अपने दिमाग से निकालने पार है ऐसा कोई परसन हो सकता है में भी हाल फिलाल में आपकी किसी से बात हुई है ऑनलाइन मैत्रिमोनियल साइट पे में कॉलेज में दिखा है ठीक है जो कि आपके तरफ बहुत जादा अट्रैक्शन फील कर रहा है जो कि आपको बहुत जादा याद कर रहा है मिस कर रहा है आप उसके नजर से निकली नहीं पा रहे हो ठीक है मुझे दसा लग रहा है कि वह आपको फॉलो भी कर रहा है में भ सबसे पहले मैं बताना चाहूंगी कि यहां पर फेदर काड़ है यहां पर सकता है कि कोई ऐसा परसन हो जो कि आपसे यंगर हो सकता है ठीक है जो कि आपके लैफ में इंटर करने वाला है यह जो person है यह person अलग है दूसरे person मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि कोई आपके life में इंटर कर सकते हैं जो कि थोड़ा सा आपको अन्वाइट कर सकते हैं थोड़ा परिशान कर सकते हैं तो बेटर है कि वैसे person से दूर रहे यह broken ring का भी card है कुछ ऐसे चीजें हैं जैसे कि broken ring आपको यह बताता है कि आपका जो relationship है उसमें थोड़ा सा आपको maintain करके चलना होगा थोड़ा compromise करके चलने की जरुवत है क्योंकि हो सकता है कि अभी के time में आपका अच्छा relationship नहीं चल रहा है या business भी ऐसा हो सकता है तो कभी कोई पैसा वगेरा भी लगा रहे हो तो थोड़ा सोस समझ कर लगाईएगा यह चीज है और यहां पर है डेंजर इस्पेशली इन मनी मैटर तो जैसे कि मैंने भी बोला कार्ट भी आ चुका है तो जो भी कहीं भी अगर पैसा लगा रहे हो या किसी की मदद कर रहे हो तो सब कुछ जान कि ठीक है information लेके यहां पर यह कोई ऐसा नहीं बता जा रहा है कि आपका पैसे में लॉस होगा यहां पर सिर्फ आपको अवेर किया जा रहा है ठीक है आपको आगे फॉर एक्जांपल कहीं आप जाते हो तो डेंजर वगेरा लगा रहता है ना फॉरेस्ट वगेर कि यहां डेंजर है यहां इससे आगे नहीं जाना है तो वहीं यहां पर कहा जा रहा है अच्छा हुआ कि आप इस ट्रीडिंग को देख रहे हो तो यहां पर यह चीज कहा जा रहा है कि यस आपको मनी मैटर में स्पेशली जो है बचके रहना है कोई help मांगे तो हो सके तो इ इसा दिखाई दे रहा है कि अपने पैसे को राम से बचा के रखिए सेफ करके रखिए थोड़ा सा कंजूस हो सकते हो होना है तो और यहां पर वेल्थ का भी काड़ आ चुका है इट मिन्स की काफी जादा आपकी वेल्थ में विर्दी हो रही है फाइनेंशल गेन होते और यहां पर है ओके साइकिक अबिलिटी बढ़ते हुए दिखाई बढ़ रही है यस फाइनेशल गेन का काड़ आ चुका है अपके लिए और यहां पर है पे पे अटेंशन टू यूर वर्क यहां पर आगे आने वाले टाइम में आपको बहुत जाद अपने काम पे ध्यान काम कर लिया अब तो मेरे पास बहुत पैसे बहुत धन दौलत है अब मुझे वर्क नहीं करना है ठीक है या फिर कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं चोंकि काम करते करते परिशान हो गए हो कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो अब सोच रहों कि अब मुझे करना ही नहीं कोई financial gain हो ही नहीं रहा है तो मैं आपको दोनों ही केस में समझाना चाहूंगी कि आप बिल्कुल भी अपने काम को ना छोड़े पे attention to your work अपने काम पे पूरी तरह आपको ध्यान देनी की जरुवत है ध्यान बना के रखिए अपना अटेंशन बना के रखिए अंसक्स फुल outcome to a problem यहाँ पे आपको यह कहा जा रहा है कि कोई भी काम को अधूरा नहीं छोड़िए ठीक है यहाँ पे यह भी कहा जा रहा है कि आपको जो है ना पहले कोई प्लान बनाना है अच्छे तरीके से तभी आपको अपने लाइफ में और उस प्लानिंग में जो हैं इंप्लिमे और देन उसके बाद कोई काम कंडी की आपको जरुवत है लेकिन काम में लग जाना है कि एनरजी है काम को छोड़ना नहीं है या फिर आप ऐसा सोचते हो अगर आप किसी ऐसा जॉब में हो और आपको ऐसा फील होता है यह बिलकुल भीकार जाओ अच्छा नहीं है छोड़ तो यहाँ पे आपको वार्निंग दिया जा रहा है कि शायद इसी जॉब में आपको प्रमोशन मिलने वाला है यहाँ पे फानेशल गेन होते हुए दिखाई दे रहा है यूजली कमिंग फॉम सम्थिंग यूदि इन दे पास्ट तो यह चिछ क्लियर हो चुका है ना कि आप जहां पे एफर्ट लगा रहे हो जहां पे महनत कर रहे हो जहां पे अपने प्राइवेट जॉब में या फिर कोई भी जॉब में अगर आप महनत किये हो सालों से तो हो सकता है कि आपके बॉस इंप्रेस होने वाले हैं ठीक है आपके सीनियर इंप्रेस होने वाले हैं और फा ओके डिप्रेशन एंजाइटी खतम होगा वरी दाट समवन इस अगेंस्ट यू ठीक है जिन्दिगी में आप कहीं भी किसी भी मोड़ पे रहो ठीक है कुछ ना कुछ ऐसे परसन होते ही हैं जो कि आपके अगेंस्ट काम करते रहते हैं तो उनको ज्यादा वैलू देने की है लेकिन यह तो है कि आपके लाईफ में कोई ना कोई ऐसा परसन है जो कि आप से जालस्ट बहुत जादा फील करता है मेभी आपका हो सकता है यह आपके सेम जेंडर का हो आपकी घर कहीं हो डिलेटीव ठीक है यह इनरजी हो सकती है और क्या इनफर्मेशन है के लिए अके unclear thinking यहां पे कुछ चीजों को लेकर आप जो है बहुत जादा unclear thinking दिखाई पढ़ रही है और वसक्ता है किसमें आपकी clarity हो ठीक है and then a great happiness क्योंकि यहां पे great happiness आया है तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके personal and professional life में दोनों में ही काफी जादा growth होगी ठीक है किसी चीज का announcement दिखाई दे रहा है और काफे ज़्यदा उसके वज़से आपके लाइफ में good news का काड़ा चुका है ठीक है यहाँ पर announcement है and good news ठीक है तो यह चीज है बहुत सारी लोगों का result आने वाला है यहाँ पर ठीक है या फिर promotion वगेर आपको सुनने को मिल सकता है और वो सब कुछ आपके favor में होगा good news है ठीक है bad news ने यह good news है तो जो भी announcement होगा तो वो आपके favor में ही होगा या फिर आप divorce वगेरा लेना चाहते थे या फिर आपका कोई case वगेरा बहुत दिन से फसा हुआ था तो वो clear हो सकता है यह चीज है यह energy है कोई अच्छा good news तो आपको सुनने को मिलेगा maybe birth announcement भी आपको सुनने को मिल सकता है ठीक है बहुत सारी ladies जो होती है वेट करती है इंदिजार करती है बेबी की किलकारिया सुनने की कोसिस करती है अपने life में भगवान से प्रे करती है तो हो सकता है कि कोई बहुत अच्छा good news आपको मिले ठीक है और के information है में आपको बताना चाहूंगे प्लीज कार्ट गेमी अक्यूरेक मैसेच फार माइडियर व्यूवर्स यह कार्ड है आपके लिए नियू उप्रचिनिटीज पॉसिबिलिटीज और पाथ और ओपनिंग सो देखिए आप लगी परसन हो और आपकी लाइफ में बहुत सारे पात है लेकिन हर एक पात का एक डिवाइन टाइम होता है यह चीज कहा जा रहा है और आप बच्चे रहोगे और आप जब बाइक वगेर देखोगे आप चाहोगे कि मुझे यह बाइक मिल जाए तो क्या वह कि आपकी प्यार अपillos को देंगे नहीं देंगे स्वक्त आपको रखए ना क्योंकि वहां पर यह कहा जारा हिए कि अभी आप उस लाइक अभी नहीं बने हो आप डिसर्व नहीं करते हो आगे आने वाले टाइम में डिसर्व करोगे तो हर एक चीज का जो सबलान के झाल जो आप जो है impossible सोचते थे और बहुत सारे पाथ भी open होते वे दिखाई दे रहे हैं देखिए मैं प्रे तो करती हूँ आप सभी के लिए कि सभी कुछ आपको मिले ठीक है मेरा काम यह है कि प्रे करना और आपको गाइड हमेशा करते रहे जो मैं कर रहे हूं पूरे तरीके से साथ लगन के साथ और आपको भी आपका भी यह बनता है कि आप भी पूरे मन और लगन के साथ अपने लिए कुछ करें ठीक है ओल्राइट विश्पोन का काड़ है अब विश्ट ग्रांटेड सो यहां पर एक आपका अच्छा जो बड़ा विश्ट है वह आपको मिलेगा ठ जून तक ऐसा हो सकता है और देन के इंफॉर्मेशन है आपके लिए दिस वन हैपिनेस का कट फिर से आया है देखिए अगर आप शादियर भी नहीं करना चाहते हो बस खुश रहना चाहते हो सिंगर रहना चाहते हो कुछ भी ऐसा दिखाए दिखाए दिर आए कि हां जैसे आपको हैपिनेस मिलेगा ठीक है और इंफॉर्मेशन है आपके लिए दिस वन लव यहाँ पर कुछ लोग रिलेशन्सिप में आना चाहते है एक अच्छा लव पार्टनर खोज रहें तो हो सकता है कि यह परसन आपको मिले और कुछ लोगों के लिएसा हो सकता है वर्क प्ल आपके लिए प्लीज कोट गिब एक्यूरेट मैसेच फिर मैं कुछ और मैसेज इस बताऊंगे आपको ओके सुमुझ ऐसा लग रहा है कि आपके तरफ कोई बहुत जादा जादा जो है फिजिकली अट्रैक्शन फील कर रहा है ठीक हो सकता है कि कोई आपके तरफ अट्रैक् कर रहे है वह आपके करीब आना चाहते है वह आपके सब टाइम स्पेंड करना चाहते है अनरजी हाँ पर दिखाई पड़ रही है इस ट्रैबिट काट के थू ठीक है अन बॉटम अब देख है दो मोस्ट इफिकल पार्ट ऑफ और सिचुएशन इस ओवर सो यह आपका तो यह अच्छ को चुगा है कि यह पर सन्हाँ है आपके खरना चाहते हैं तो यह आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं इस सब्डेशक को हमना चाहते है इस तरह के एस दिखाई पड़ रही है और राइट मैं आपको कुछ और इंफ्रमेशन देना चाहूंगी क्या है आपके लिए मैसेज़ेस प्लीज कोड़ी में एक्यूरेट मैसेज फॉर मैं दियो व्यूवर्स ओके सो आगे आने वाले टाइम में जितना आप अपने नेचर के साथ टाइम स्पेंड करोगे क्वालिटी टाइम उतना अच्छा होगा आपके हेल्थ के लिए यह आपके हील लौती रोते हो और मैं यहां पर मना भी नहीं कर रहे हैं आप रोने के लिए आप रो सकते हो और होनेसे के होगा आप हलका फील करोगे यह बिंहीं कहा जानुत है कि आप जितना लोगों की सरम Assisti इमोशनली वीक बनोगे वह उतना आपका फायदा उठा सकते हैं क्युंकि सामने रो रहे हो अपने बाते डिसकस कर रहे हो तो न वह सब कॉंसेसली उसमें तो वह सपोर्ट करेगा आपकी पीड को थपतपाएगा सिम्पाथी दिखाएगा लेकिन वह समझ चाहेगा कि आप कमचोर हो और आपके वीक पॉइंट को समझेगा तो यह चीज कहा जा रहा है क कि उन सारे लोगों से अपनी बाते डिसकस ना करें बाहर में ठीक है बाहर में किसी के सामने भी ऐसे अपने बाते ना रखे और क्या इंफोर्मेशन है आपके लिए ओके एंजल ओफ बालेंस्ट इमोशन्स यहां पर आपके लाइफ में मोशन की बैलेंस जो है न वह दिखाई नहीं दे रही थी अब यहां पर आगे आने वाले टाइम में आप इमोशनली बैलेंस होने वाले हो आई नर्चर माइस सल्फ आई इंजॉआ हेल्थी फूड इस इंसान के लिए ज़रूरी है खुद को बैलेंस रखना ठीक है अच्छा डाइट लेना गुट हेल्थ दिखाई दे रहा है तो हेल्थ भी बहुत साय लोगों का खराब है तो हेल्थ भी अच्छा होगा क्या इंफोर्मेशन आपके लिए प्लीज को गिव में अक्यूरेट मैसेज रिसीविंग सो यहाँ पर हो सकता है कि आप रिसीव करने वारे हो बहुत सारी चीजे दर दोर तो माहर्ट इस ओपन और एकसेप्ट गिफ्ट लव और अटेंशन विज एस और ग्रेस और राइट त चीज है जिसको आप फील करोगे वह सारी चीज मिलेगी उसमें से सबसे पहला चीज है प्यार ठीक है आपको प्यार मिलेगा ब्लेसिंग्स मिलेगा अपने खुद के लोगों से ठीक है यहां पैसा लग रहा है कि बहुत जादा अप्रिशियेशन भी मिलेगा और आप आगे जो है ना spiritual growth हो सकता है ठीक है यह चीज कहा जा रहा है और के information है आपके लिए action तो यहां पर यह चीज कहा जा रहा है कि आप कुछ creative भी करते हुए दिखाई दे रहे हो कुछ creative project पे काम करने वाले हो या फिर आपको कोई अच्छा project मिलने वाला है अगर आप हमिसा से चाह दे थे कि मुझे तो कोई opportunity दे मुझे तो अपने team में सामिल करे तो ऐसी energy दिखा हो रहे हैं ठीक है आपके साथ काम कर रहे है और राइट यहां पर क्या information है आपके लिए protection सो फाइनली आप पूरी तरह प्रोटेक्ट होते हुए दिखाई पड़ रहे हो ठीक है I am safe and sound I am out of harm's way all is well I am blessed I am always divinely protected यह लाइन भी आप लिख सकते हो comment में ठीक है यह एक affirmation हो जाएगा आज का आपका affirmation हो जाएगा कि हाँ मैं divinely protected हूँ और अगर कोई भी harm आपके तरफ आएगा तो वह वापस से चला भी जाएगा यह energy है आपके लिए और राइट तो यह सारे information है कुछ मैं आपको lights के तुरू बताती हूं क्या information है प्लीज कॉट गी में accurate message बता इसमें से सारी चीजे तो ऐसे नहीं के अचानक से मिल जाएगी लेकिन हाँ कुछ ऐसी चीजे है जो आपको मिलेगी ठीक है और क्या information है यह आपका जो अकेला पन है मुझे असा लग रहा है वह अकेला पन तो ज़रूर खतम होगा and then यहापे soul family मैंने आपको बताया and card भी आ आ रही है इसलिए मैंने आपको बता दिया ठीक है बहुत close होंगे वह person आपके हो सकता है कि first time ही बात करो और first time ही बात करके आपको ऐसा feel होगा कि बहुत time से बहुत सालों से सत्यों से इस person के साथ दोस्ती है मेरी and then information trust your path आपको अपने path पर पूरी तरह बरोसा रखना ठीक है चाहिए कितने भी obstacles and challenges कि उना आए and you are not alone आपके जो ancient ancestor है वह आपके साथ खड़े है ठीक है वह आपको support कर रहे है और चाहिए कुछ भी हो जाए कभी आप गिरोगे ना तो वह आपको उठा कर खड़ा कर देंगे ऐसा नहीं कि वह आपको चलाने में मदद करेंगे चल लेकिन वह ऐसा तो नहीं करते हैं कि आपकी स्कूटी चला दें आपको हमेशा रोज पहुंचा रहे हैं ऐसा तो नहीं होता तो यहां पर यहीं एक्जाम्पल यहां पर दिखाई दे रहा है ठीक है कि लोग support ज़रूर करेंगे मतलब आपके जो एंस्टर है वह support करेंगे ले मतलब थो आपको करना एसी energy हैं अगर लोगए सब्सक्राइब कीजिए अंगर आप लोग स्वेशे की स यहां फ़िए और झाल झाल